बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको ये रेडीमेड New Style kurta की cutting बता रही हूँ। ये इसके कंधे तिरछे हैं और नीचे से भी उरेब शेप में नीचे की तरफ खुला होता जाता है और ये बाजू भी इसके खुले हैं। ये देखिए, इसका दामन तैयार जो है वो उनतीस इंच है और लेंथ इसकी थर्टी नाइन इंच है और ये लार्ज साइज़ है। आइए इसकी cutting करते हैं। ये फ्रंट साइड मैंने नीचे बिछाई हुई है क्योंकि इसकी साइडों से फालतू कपड़ा नहीं काटा, तो इसलिए इसके इसको नीचे बिछाया है। एक चीज़ इस कुर्ते में ध्यान रखना है आपने कि जितना आप अपनी नॉर्मल शर्ट का तीरा रखती हैं उससे एक इंच तीरा ज़्यादा रखना है, और जितना आप कंधा नॉर्मल शर्ट का रखती हैं <clears throat> यानी कि बाजू की तरफ से जो कंधा होता है आ, वो आपने इसमें एक इंच ज़्यादा रखना है। सपोज़ मेरा तीरा जो है ना वो नॉर्मली चौदह इंच होता है तैयार, तो यहाँ पे मैं तैयार पंद्रह इंच रखूँगी, यानी कि सोलह इंच काटूँगी तो तैयार होके पंद्रह इंच रह जाएगा। और बाजू मेरा जो है वो नॉर्मल नौ इंच होता है, तो यहाँ पे मैं तैयार दस इंच रखूँगी, यानी कि साढ़े दस इंच फोल्ड किया हुआ बाजू काटूँगी। ये पहले तीरे की तिरछी cutting कर लें लेंथ को डिसाइड करके। अभी यहाँ पर आठ इंच पे तीरे का निशान लगाना है। आठ इंच पे निशान लगाया है। अब आपने अंदाजे से नौ इंच के बाद यानी नौ इंच नीचे आके चेस्ट का निशान लगाना है। चेस्ट भी एक इंच आपने खुली रखनी है। मेरी नॉर्मल चेस्ट इक्कीस इंच है, तो यहाँ पे मैं बाईस पे निशान लगाऊंगी, यानी ग्यारह पे निशान लगाया। अब जो चेस्ट का ग्यारह इंच का निशान है और तीरे का आठ इंच का निशान है, इसको तिरछा करके आपस में मिला लेना है। ये देखिए, चाहे तो आप स्केल रख लें, चाहे तो आप इंची टेप साथ रख के लाइन लगा लें, लेकिन मैं ऐसे ही लगा रही हूँ अंदाजे से। अभी आगे साइड की सिलाई का जो निशान है वो तेरह इंच की लंबाई पे लगाना है।
और चेस्ट और साइड की सिलाई को भी तिरछा ही लेके आना है नीचे की तरफ। अब हिप्स का नाप लूँगी। यहाँ पर ये नॉर्मल हिप्स जो है ये तेईस इंच होते हैं, लेकिन यहाँ पे छब्बीस इंच रखने हैं क्योंकि ये कुर्ता नीचे खुली शेप में आ रहा है, यानी कि जितना ये नीचे की तरफ आ रहा है उतना ये खुला होता जाता है। तो उस हिसाब से मैं आपको मेजरमेंट बता रही हूँ। यहाँ पे तेरह पे निशान लगा के तो ऊपर ग्यारह के साथ हमने उरेब में मैच करना है इसको। ये देखिए तिरछा निशान लगाया है। पौना इंच सिलाई का मार्जिन इसके अलावा आगे को रखेंगे। और इसके चाक भी जो है वो बारीक फोल्ड होने हैं, तो उसके लिए पौना पौना इंच कपड़ा जो है वो काफ़ी है। तो आगे जितना कपड़ा फालतू है वो तिरछा करके काट देंगे। ये देखिए मैंने तिरछा निशान लगाया है। जहाँ पे ये कपड़ा पूरा हो रहा है विथ में, तो वहाँ तक तिरछा निशान लगाया है। अब ये मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ। इसकी stitching भी आपने ऐसे ही करनी है, गला बना के तो शोल्डर और साइडें जो है वो पहले सिलाई कर लेनी है, फिर बाजुओं की साइडें सिलाई करके तो इसके साथ अटैच कर लेनी है। लेकिन थोड़ा एहतियात से बाजू जोड़ते वक्त एहतियात कीजिएगा। बाकी कुर्ते की सिलाई बिल्कुल सादा और आसान है। इसकी सिलाई नहीं मैं दिखा रही, सिर्फ cutting का स्टाइल जो है वो दिखा रही हूँ, क्योंकि सिलाई सबको आती है इस तरह की। बिल्कुल सिंपल है। जैसे जैसे ये उरेब में कटा हुआ है वैसे वैसे आपने इसको साथ जोड़ते जाना है। अब ये बाजू हैं, इनकी विथ कम है तो इसमें एक साइड पे जोड़ डाल के तो मैं इसको साढ़े दस इंच चौड़ा कंधा बनाऊंगी। ये कफ से थोड़ा सा तिरछा आपने करके तो ऊपर इसको फिट करना है, यानी कफ से थोड़ा खुला रखना है और ऊपर आप थोड़ा सा तंग रख के तो उसको फोल्ड करें। अभी ये साढ़े दस इंच आ गया है तो बाकी जो बचा है उस पर जोड़ डाल रहे हैं। ये देखिए, ये जो फ्रंट बैक के की साइड से cutting हुई है वो वाला लगा रहे हैं कपड़ा। इसको एक इंच उसके ऊपर ओवरलैप करना है। जोड़ वाला जो कपड़ा है इसको एक इंच बाजू के कपड़े के ऊपर ओवरलैप करना है। अब ऊपर से लेके नीचे तक तीन इंच के ऊपर निशान लगाना है। ये देखिए, ये जो तीन इंच का निशान लगाया है इसको दूसरी साइड पे किनारे तक तिरछा निशान लगा लें। जिस तरह हमने शर्ट के कंधे की कटाई की है तिरछी, इसी तरह बाजू की कटाई भी तिरछी करेंगे। ये देखिए, ये पिछली वीडियो में जो शलवार मैंने अपलोड की है, ये उसके साथ का कुर्ता है और ये पूरा सूट बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। ये फुल बाजू वाला कुर्ता तैयार करना है। ये देखिए, ये साढ़े दस इंच चौड़ा कंधा है, इसमें आधा इंच सिलाई का मार्जिन है और दस इंच तैयार होगा। अभी आपको ऊपर नीचे बिछा के दिखाते हैं कि कुर्ता कैसे लगता है, क्योंकि जो सैंपल मैंने आपको दिखाया है वो थोड़ा डार्क कलर में था तो उसकी सिलाइयाँ आपको नज़र नहीं आ रही थी। अभी इसको मैं मैनेज करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये इस तरह बाजू इसके साथ जोड़ने हैं। व्यूअर्स, आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो वीडियो आखिर तक देखा करें, तभी आपको कोई भी जो दिखाया जाने वाला आर्टिकल होता है वो आपको समझ आता है। ये देखिए, ये तैयार कुर्ता है।